बॉलीवुड इंडस्ट्री में ग्रुपिज्म होता है, पॉलिटिक्स होती है, एक्टर्स को साइडलाइन किया जाता है, उनको प्लेटफॉर्म नहीं दिया जाता है। ऐसी तो हमने कई कहानियां सुनी हैं, लेकिन क्या आपने सोचा है कि म्यूज़िक इंडस्ट्री का क्या? म्यूज़िक इंडस्ट्री में भी ये चीज़ें बहुत ज़्यादा होती है। जैसे बॉलीवुड इंडस्ट्री में गिने चुने कुछ लोग हैं जो इंडस्ट्री को कंट्रोल करते हैं, वैसे ही म्यूज़िक इंडस्ट्री में भी गिने चुने लेबल्स हैं जो इंडस्ट्री को डोमिनेट करते हैं और ये लेबल्स अपने आप को बड़ा बनाने के कारण कई सारे बेहतरीन सिंगर्स का करियर तबाह कर देते हैं। उसमें से एक सिंगर वो हैं जिन्हें ईयर 2000 में एक रिफ्रेशिंग आवाज़ के लिए जाना जाता था। जो भी गाना गा रहे थे hit हो रहा था, फिर चाहे bheegey hont tere हो, साथिया का ओ हमदम song हो या फिर Chanaa Ve ghar aaja ve. आप समझ ही गए होंगे मैं किसकी बात कर रही हूँ, playback singer, music composer Kunal Ganjawala की। कब क्यों और कैसे में Kunal Ganjawala की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब Kunal के एक गाने ने दूध को बना दिया बहुत ही ज्यादा कूल। क्यों bheegey hont tere जब ये गाना Kunal Ganjawala ने गाया था तो उन्हें लगा था कि इसके बाद उन्हें कोई इंडस्ट्री में गाने का मौका नहीं देगा, उनका करियर बर्बाद है। और कैसे Kunal Ganjawala जिन्होंने इंडस्ट्री में इतने hit songs दिए वो कहाँ गायब हो गए और क्यों बॉलीवुड के लिए गाना पसंद नहीं करते। Kunal Ganjawala का जन्म पुणे में हुआ। पिता हारमोनियम बजाते थे, घर में आर्टिस्टिक माहौल था, बहन भरतनाट्यम करती थी, लेकिन Kunal Ganjawala को बचपन से इन आर्टिस्टिक चीज़ों में ज़रा भी इंटरेस्ट नहीं था। वो तो बड़े होकर पढ़ाई में ही कुछ बनना चाहते थे, सीए बनना चाहते थे। जिस वक्त Kunal Ganjawala अपने कॉलेज में आए तब कॉम्पिटिशन्स हुए, तो एक आध कॉम्पिटिशन में उन्होंने सिंगिंग की और ये सिंगिंग के लिए उन्हें बहुत ज़्यादा तारीफ़ मिली और प्राइज़ भी मिले। और यहाँ से उन्हें पता चला कि उनके अंदर आर्ट ऑलरेडी है, वो ऐसे ही सीए बनने की सोच रहे थे, उन्हें तो सिंगिंग में जाना चाहिए। लेकिन कॉलेज टाइम था, कुछ ज़्यादा अपने आप के लिए डिसाइड नहीं कर पा रहे थे। इंसान भटक जाता है, जो साथ वाले करते हैं वही हम करने लगते हैं। तो तब Kunal Ganjawala के सीनियर थे ल्यूक कैनी, वो एक्टिंग क्लासेस जाते थे, तो ल्यूक को देखकर Kunal Ganjawala भी एक्टिंग क्लासेस जाने लगे, जबकि उन्हें यही नहीं समझ आ रहा था कि सिंगिंग उनका फोर्टे है, इसी को उन्हें ब्रश अप करना चाहिए और आगे इसी को अपना गोल बनाना चाहिए। हालांकि कुछ दिनों तक एक्टिंग क्लासेस ज्वाइन की, लेकिन बाद में समझ आ ही गया कि अपने लिए सिंगिंग ही बेस्ट है, क्योंकि इसी में तारीफ मिल रही है और सुकून भी मिल रहा है। और यही वो टाइम था जब Kunal Ganjawala ने हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में कुछ एड मेकर्स को ज्वाइन किया असिस्टेंट के तौर पर। वो छोटी-छोटी जिंगल्स गाने लगे, म्यूजिक कंपोजर्स को असिस्ट करने लगे। और तब नाइन्टीज़ का वो टाइम था जब ब्रांड्स बनाना, ब्रांड्स को एंडोर्स करना, बड़े-बड़े स्टार्स ये सब कर रहे थे। कोल्ड ड्रिंक्स बहुत आ गई थी, जंक फूड का ज़माना शुरू हो रहा था। ऐसे में दूध को कैसे कूल बनाया जाए, दूध जिसको वैल्यू कम दी जा रही थी उसको कैसे फिर से लोगों की ज़बान पर लाया जाए, लोगों की ज़िंदगी का हिस्सा बनाया जाए, तब जाकर एक जिंगल बनाया गया, दूध दूध दूध। ये दूध का सबसे कूल ऐड था अब तक का और ये ऐड वाकई में इतना पॉपुलर हुआ कि लोगों की ज़बान पर था। आज भी ये ऐड, इसका गाना बहुत अच्छा लगता है और ये जो दूध दूध वाला जिंगल है ये तब Kunal Ganjawala ने ही गाया था। रंजीत बरोत के साथ उन्होंने ये काम किया था और इसी दौरान कुछ फिल्म मेकर्स और म्यूजिक कंपोजर्स से भी उनकी मुलाकात हुई, जिसके बाद फिल्मों में गाने के ऑफर्स उन्हें आने लगे। Kunal Ganjawala को पहला ब्रेक मिला था फिल्म अब के बरस में, लेकिन ये फिल्म फ्लॉप रही और फिल्म के गाने भी किसी को पसंद नहीं आए, तो ये जो चांस था ये Kunal Ganjawala के हाथ से चला गया। Kunal Ganjawala जिस वक्त इंडस्ट्री में काम कर रहे थे तब एक सवाल जो फिल्म मेकर्स उनसे पूछते थे कि आप किसकी तरह गाते हो, तो ये सवाल उन्हें समझ ही नहीं आता था। वो कहते थे मैं अपनी आवाज़ में गाता हूँ, मैं किसी को कॉपी नहीं करता हूँ। तब उन्हें पता चला कि कई बार म्यूज़िक इंडस्ट्री में प्लेबैक सिंगर्स जो है वो अपने आप को किसी लेजेंडरी Singer की तरह शो करने की कोशिश करते हैं ताकि उस तरह के गाने भी उन्हें मिले। लेकिन Kunal Ganjawala अपनी एक अलग ही इमेज चाहते थे, वो अपनी ओरिजिनल वॉइस में ही गाना चाहते थे। इसके लिए उन्हें थोड़ा इंतज़ार तो करना पड़ा, लेकिन इंतज़ार का फल मीठा रहा। तब जब ए आर रहमान ने Kunal Ganjawala को साथिया फिल्म में ओ हमदम वाला गाना गवाया, ये गाना सुपरहिट रहा, फिल्म सुपरहिट रही और अब तो ओ हमदम का म्यूजिक ही जैसे आता है तो लोगों के दिल को खुशी मिल जाती है। वो विवेक ओबरॉय बाइक पर एंजॉय करते हुए नजर आ जाते हैं। तो जब भी कोई एंजॉयमेंट का माहौल होता है ये गाना आता है और ये गाना बहुत पसंद किया गया। इसी गाने को सुना anu malik ने। anu malik उस टाइम बहुत बड़ा नाम थे, तब वो महेश भट्ट के लिए एक फिल्म पर काम कर रहे थे और उस फिल्म में एक सेंशुअस song था और ये जो सेंशुअस वॉइस थी ये उन्हें मेल प्लेबैक Singer की चाहिए थी और तब anu malik ने Kunal Ganjawala को बुलाया इस गाने को गाने के लिए। ये गाना था bheegey hont tere. कम ही लोग जानते हैं कि इस गाने को Kunal Ganjawala ने, क्योंकि वो जल्दबाजी में थे, उन्हें कहीं जाना था, इसीलिए पाँच मिनट में गाया। anu malik ने इसी कट को फाइनल कर दिया। Kunal Ganjawala एक और टेक देना चाहते थे, लेकिन anu malik ने कहा ये परफेक्ट है। जिस वक्त Kunal Ganjawala ये गाना गा रहे थे, गाने के शब्द इतने अश्लील थे कि उन्हें लगा था कि इसके बाद उन्हें इंडस्ट्री में कोई काम नहीं देगा, उनका करियर ख़त्म हो जाएगा, लोग उन्हें अश्लील गाने गाने वाला कह देंगे। लेकिन जो कुछ हुआ इसका उल्टा हुआ। ये गाना सुपरहिट रहा, फिल्म सुपरहिट रही और मर्डर का ये song आज भी पसंद किया जाता है। मर्डर के इस song के बाद Kunal Ganjawala के पास इसी तरह के ऑफर्स आने लगे, अडल्ट song, और एक टाइम पर उन्हें अडल्ट गानों का Singer भी कहा गया। इनफैक्ट मर्डर वाले गाने के बाद उन्होंने एक और गाना गाया जो कि सोनू सूद और नेहा धूपिया पर पिक्चराइज था। शीशा का ये song था, yaar ko maine mujhe yaar ne sone na diya. ये गाना भी सुपरहिट रहा, चाहे इस गाने के बोल कुछ भी रहे हो। Salaam Namaste, क्या कूल है हम, क्योंकि इन सभी फिल्मों में Kunal Ganjawala गाने गा रहे थे और उनके गाने चल रहे थे। लेकिन हम सब जानते हैं कि म्यूज़िक इंडस्ट्री में जो प्लेबैक सिंगर्स की शेल्फ लाइफ होती है वो बहुत कम होती है। एक प्लेबैक सिंगर को लेबल्स तब तक ही अप्रोच करते हैं जब तक उन्हें कुछ नई आवाज़ नहीं मिलती है। और 2006-2007 में एक ऐसा रेवोल्यूशन आया जिसने कहीं ना कहीं बहुत सारे सिंगर्स को पीछे छोड़ दिया था। हिमेश रेशमिया के गाने अचानक से लोगों को पसंद आने लगे, उनके गाने लोगों के सर चढ़कर बोलने लगे, म्यूजिक का फ्लेवर ही चेंज हो गया और लोगों ने हिमेश को ही सुनना पसंद किया। इस तरह के जो चेंजेस आए उसमें कहीं ना कहीं Kunal Ganjawala पीछे छूट गए। वहीं लेबल्स भी अपनी मोनोपोली बना के रखते हैं, एक टाइम पर वो सिंगर्स को अच्छे गाने देते हैं लेकिन बाद में या तो कॉन्ट्रैक्ट में फंसा देते हैं या फिर पेमेंट बहुत चवन्नी टाइप देते हैं। यही कारण है कि तब सिंगर्स दूसरे ऑप्शंस ढूंढते हैं और यही किया Kunal Ganjawala ने भी। बॉलीवुड में म्यूजिक इंडस्ट्री इतराती इस बात के लिए है कि यहाँ पर हर दिन नया टैलेंट आता है और ये नहीं तो कोई और मिल ही जाएगा। और एक बार इनके पास सैंपल हो जाता है कि इस गाने को कैसे गाना है तो फिर किसी भी नए सिंगर को ये लोग कह देते हैं कि इसी पैटर्न में गा दो, बस हो जाएगा, तो कॉपी करके गवा देते हैं। तो करते क्या हैं कि पहले तो स्टैब्लिश सिंगर को बुलाते हैं, फिर उससे गाना गवाते हैं, उससे थोड़ा सा सैंपल ले लेते हैं और बाद में उसको रिप्लेस कर देते हैं किसी नई वॉइस से, ये बहाना करते हुए कि प्रोड्यूसर ने आपकी वॉइस को रिजेक्ट कर दिया है। ऐसा Kunal Ganjawala के साथ ही नहीं बल्कि बड़े-बड़े सिंगर्स के साथ हुआ है। ये बात समझना बहुत ही सिंपल है कि क्या जो इतने बड़े सिंगर्स हैं उन्हें भी रिप्लेस किया जा सकता है, लेकिन इस इंडस्ट्री में ऐसा होता है कई बार बजट को कम करने के लिए या सिंगर के भरोसे लेबल ना बैठे इसके लिए, या फिर लेबल से बड़ा सिंगर ना हो जाए इसके लिए, ये सब टैक्टिक्स इस इंडस्ट्री में अपनाई जाती है। यही कुछ सिचुएशंस जब Kunal Ganjawala के साथ होने लगी, जब वो गाने गाने लगे, गाने तुरंत रिप्लेस कर दिए जाते थे, बिना बताए रिप्लेस कर दिए जाते थे, तब उन्हें समझ आ गया कि यहाँ मामला क्या चल रहा है और उन्होंने साउथ इंडस्ट्री की तरफ रुख किया। उन्होंने kannada फिल्म के लिए एक गाना बनाया। 2005 की अक्षय फिल्म थी नैने नैने, इस गाने का नाम था। ये गाना खूब पॉपुलर हुआ, लोगों को ये गाना बहुत पसंद आया और इसके बाद kannada फिल्म इंडस्ट्री में Kunal Ganjawala को रेगुलर काम मिल गया। Kunal Ganjawala ने भी इस काम को अपना लिया। बॉलीवुड में अगर वो रहते तो शायद उनके गाने की पहचान वो गाना किस स्टार पर पिक्चराइज हो रहा है उससे बनती, लेकिन अब kannada फिल्म इंडस्ट्री में म्यूजिक की पहचान हो रही थी कि इस फिल्म में Kunal Ganjawala का म्यूजिक है। यही कारण है कि उन्होंने kannada फिल्म इंडस्ट्री पर ही फोकस रखा। kannada के अलावा उन्होंने तेलुगु और दूसरी लैंग्वेजेस के लिए भी गाना शुरू किया और गाने के साथ-साथ म्यूजिक कंपोजिशन भी शुरू कर दिया, क्योंकि कई बार सिंगर्स जो होते हैं उन्हें कंपोजर बोलता है ऐसे नहीं वैसे गाओ, और तब सिंगर्स को ठीक नहीं लगता क्योंकि सब सिंगर्स अपनी स्टाइल में गाते हैं। और यही वो टाइम था जब Kunal Ganjawala ने एज ए कंपोजर भी अपना काम शुरू किया। इसके अलावा प्लेबैक सिंगर्स को जो रेम्यूनरेशन है वो बहुत कम दिया जाता है।
ऐसे में इन सिंगर्स को सर्वाइव करने के लिए म्यूज़िक कंपोजिशन, इवेंट्स, ये सब भी करते रहना होता है और यही सब कुछ किया Kunal Ganjawala ने भी। जो पहचान वो बॉलीवुड में बना चुके थे, अब गानों के रूप में उनकी पहचान साउथ इंडस्ट्री में इतनी बड़ी हो गई कि एक के बाद एक साढ़े चार सौ फिल्मों में उन्होंने गाने गाए और उन्होंने अपना म्यूजिक दिया। सालों तक वहां काम करने के बाद एक बार फिर से Kunal Ganjawala ने बॉलीवुड की तरफ रुख तब किया जब Hrithik Roshan की फिल्म सुपर थर्टी बन रही थी और तब अजय अतुल, जो कि बेहतरीन म्यूजिक बनाने के लिए जाने जाते हैं, उन्होंने Kunal Ganjawala को इस फिल्म में दो गाने के लिए अप्रोच किया था। Kunal Ganjawala ने दोनों ही गाने गा लिए, लेकिन टू his shock ये दोनों ही गाने फिल्म का हिस्सा नहीं बने। और उन्हें रीजन क्या दिया गया कि एक गाना तो Hrithik Roshan खुद गाना चाहते थे, ऋतिक ने इच्छा जताई कि वो गाना गाना चाहते हैं, इसीलिए आपका वाला गाना हटा दिया और ऋतिक के लिए एक सिंपल गाना कंपोज किया गया और उसको रखा गया। और दूसरा जो गाना Kunal Ganjawala ने गाया था उसमें उन्हें फिर से वही धोखा मिला जो अक्सर मिलता था, रिप्लेस कर दिया गया ये कहकर कि प्रोड्यूसर्स किसी और सिंगर से गवाना चाहते थे। Kunal Ganjawala कहते हैं कि इस इंसिडेंट से मुझे बुरा नहीं लगा, बॉलीवुड का ये नेचर मैं देखता आया हूँ। मैं और थैंकफुल हूँ कि एटलीस्ट मुझे इस बार बताया तो सही कि आपका गाना नहीं रखा गया है, वरना तो कई बार लोग बताते भी नहीं और गाना हटा देते हैं। Kunal Ganjawala की पर्सनल लाइफ की बात करें तो उनकी वाइफ है गायत्री अय्यर, वो भी एक प्लेबैक सिंगर ही है। इनफैक्ट Salaam Namaste में प्रीति जिंटा पर पिक्चराइज song my दिल गोज हम्म उन्हीं ने गाया है। Kunal Ganjawala लंबे समय तक मैसूर में ही सेटल हो गए, जहां पर उन्होंने अपना काम किया। हालांकि टाइम टू टाइम वो मुंबई भी आते जाते रहे। म्यूजिक इंडस्ट्री में अक्सर देखा गया है कि जब तक लेबल्स को सिंगर की जरूरत होती है तब तक वो उसके गाने पे गाने लॉन्च करते हैं, लेकिन जैसे ही उन्हें नई आवाज़ मिल जाती है तब पुराने वाले सिंगर को ऐसा करके भेजते हैं कि वो अपने आप में फ्रस्ट्रेट हो जाता है। उसके गाने रिलीज नहीं करेंगे, बार-बार उसके गाने रिप्लेस करेंगे, गाना कैसे गाना है वो उसे बताया जाएगा। ये सब इस इंडस्ट्री में हुआ है। अनुराधा पौडवाल के साथ एक बार ऐसा हुआ है जब वो शुरुआत से ही टी सीरीज के लिए गाती थी और 98-99 में जब गुलशन कुमार जी की डेथ हो गई थी तब उनसे किसी ने ऐसा कहा था कि ऐसे नहीं, आप ऐसे गाओ, आपका शब्दों का उच्चारण ठीक नहीं है। उस दिन उन्हें बहुत बुरा लगा और तब उन्होंने डिसाइड किया था कि वो भजन ही गाएंगी। तो इस तरीके से जब किसी सिंगर को मुंह पर मना नहीं कर सकते हैं तो म्यूजिक इंडस्ट्री उनके साथ इस तरह का बर्ताव करती है। और इस तरह के पॉलिटिक्स में, यानी कि लेबल बड़ा होना चाहिए, सिंगर नहीं, इस पॉलिटिक्स के चक्कर में हमने कई बेहतरीन सिंगर्स को खोया है। मैं आज Kunal Ganjawala की बात कर रही हूँ, लेकिन हम सब जानते हैं कि हमें नहीं पता कि आज जुबिन गर्ग क्या कर रहे हैं, हमें नहीं पता कि आज के के क्या कर रहे हैं, हमें ये भी नहीं पता कि नीरज श्रीधर है कहाँ, हमें ये नहीं पता कि बाबुल सुप्रियो अचानक से गायब क्यों हो गए, महालक्ष्मी अय्यर के गाने क्यों नहीं सुनाई देते।
और अरिजीत सिंह क्यों अब काम कम करते हैं। ये अपने आप में जवाब है कि एक लेबल को बड़ा करने के लिए बहुत सारे सिंगर्स का सेक्रीफाइस देना पड़ता है, जो हुआ है इस इंडस्ट्री में। हालांकि आवाज़ उठाने की किसी की भी हिम्मत नहीं हुई, क्योंकि गाना जब आप रिलीज़ करोगे तो आपको लेबल की तो ज़रूरत पड़ेगी ही। Kunal Ganjawala ने नो डाउट जो गाने गाए उनकी वॉइस बिल्कुल डिफरेंट, उनकी स्टाइल बिल्कुल डिफरेंट और एक एक गाना आज भी पसंद किया जाता है। Kunal Ganjawala की वॉइस का कौन सा song आपको बहुत पसंद है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। कब क्यों और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे बॉलीवुड की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.